जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दिवाली का पर्व साल 2022 में कब मनाया जाएगा, 24 अक्टूबर को या फिर 25 अक्टूबर को। इस वीडियो में आपको दिवाली की सही तारीख बताऊंगी, साथ ही लक्ष्मी पूजा के लिए शुभ मुहूर्त क्या रहेगा इसकी भी जानकारी दूंगी। साथ ही साथ आपको लक्ष्मी गणेश पूजन की संपूर्ण विधि भी बताऊंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में दिवाली के त्यौहार का विशेष महत्व होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार दीपावली प्रत्येक वर्ष कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाई जाती है। दिवाली रोशनी का त्यौहार है। मान्यता है कि इस दिन भगवान श्री राम ने लंका पर विजय प्राप्ति के बाद अयोध्या वापस आए थे, जिसकी खुशी में नगरवासियों ने अपने प्रभु राम के स्वागत में दिए जलाए थे। इसके अलावा ऐसी मान्यता भी है कि दीपावली पर माँ लक्ष्मी का प्रकट हुआ था, जिस कारण से दिवाली पर लक्ष्मी पूजन का विशेष महत्व है। पुराणों के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान कार्तिक माह की अमावस्या पर माँ लक्ष्मी प्रकट हुई थीं, इसीलिए इस दिन लक्ष्मी पूजा करने से लक्ष्मी जी की विशेष कृपा बरसती है। दोस्तों, दिवाली आने से कई दिनों पहले से ही घरों में साफ सफाई और सजावट होने लगती है और दिवाली के दिन शाम को शुभ मुहूर्त में लक्ष्मी गणेश, कुबेर व माता सरस्वती की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। शास्त्रों के अनुसार लक्ष्मी पूजन प्रदोष काल में किया जाना सबसे सर्वोत्तम माना जाता है। प्रदोष काल का मतलब है सूर्यास्त के बाद के तीन मुहूर्त। इसके अलावा प्रदोष काल के दौरान स्थिर लग्न में लक्ष्मी पूजा सबसे श्रेष्ठ मानी गई है। माना जाता है कि स्थिर लग्न में की गई लक्ष्मी पूजा स्थायी लक्ष्मी का वास घर में करवाती है। इसके अलावा महानिशिता काल में भी लक्ष्मी पूजन का महत्व है। तो चलिए जानते हैं कि साल 2022 में दिवाली का त्यौहार कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि अमावस्या तिथि की शुरुआत 24 अक्टूबर 2022 की शाम को पाँच बजकर सत्ताईस मिनट पर हो जाएगी और अमावस्या तिथि की समाप्ति 25 अक्टूबर 2022 की शाम को चार बजकर अठारह मिनट पर रहेगी। तो प्रदोष काल की अमावस्या 24 अक्टूबर को मिल रही है, इसलिए दिवाली का त्यौहार 24 अक्टूबर 2022 दिन सोमवार को मनाना ही श्रेष्ठ रहेगा।
और बात करें लक्ष्मी पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो इस दिन लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम छः बजकर तिरपन मिनट से लेकर रात आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा तेईस मिनट की है। और इस दिन प्रदोष काल शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा और वृषभ काल शाम छः बजकर तिरपन मिनट से लेकर रात आठ बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। और बात करें महानिशिता काल के मुहूर्त की, तो इस दिन महानिशिता काल में लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट से लेकर रात बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि इक्यावन मिनट की रहेगी। और इस दिन सिग्न लग्न, जो कि स्थिर लग्न है, वह रात एक बजकर तेईस मिनट से लेकर सुबह तीन बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, दिवाली के दिन सुबह से पूजा की तैयारी शुरू हो जाती है। घरों को रंगोली और प्रकाश से सजाया जाता है। दिवाली की शाम और रात को शुभ मुहूर्त में माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश, माँ सरस्वती और कुबेर देवता की पूजा आराधना की जाती है। दोस्तों, मान्यताओं के अनुसार कार्तिक अमावस्या की रात को माँ लक्ष्मी स्वर्गलोक से पृथ्वी पर आती हैं और घर घर में विचरण करती हैं। जिन घरों में साफ सफाई, सजावट और प्रकाश रहता है, वहाँ पर माँ लक्ष्मी अपने अंश रूप में निवास करने लगती हैं। घर पर लक्ष्मी का वास होने से वहाँ पर सदैव सुख समृद्धि, धन दौलत और शांति बनी रहती है। चलिए जानते हैं दिवाली की पूजा में सामग्री क्या क्या लगेगी। दोस्तों, दिवाली की पूजा में सबसे ज़रूरी चीज़ है लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति। इसके अलावा रोली, अक्षत, पान सुपारी, लौंग इलायची, चंदन, घी, गंगा जल, फूल और माता लक्ष्मी के लिए कमल और गुलाब के फूल और माला, फल, मेवा, मिठाई, इत्र, खील, बतासे, कपूर, धूप और दीपक, तेल या घी से भरे हुए दीपक, नारियल, दूर्वा, चौकी, कलश, लाल कपड़ा, चांदी का सिक्का, ये सभी सामग्री दिवाली पूजा में लगती हैं, जिन्हें आप पूजा स्थल पर एक जगह एकत्र कर लें। दोस्तों, दिवाली के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद घर और पूजा स्थल की साफ सफाई करें। फिर अपने पूरे घर को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करें और घर के मुख्य द्वार पर रंगोली बनाएं और शाम को शुभ मुहूर्त में आप पूजा की तैयारी करके पूजा करें। आप पूजा स्थल पर एक लकड़ी की चौकी रखें और उसके ऊपर लाल रंग का वस्त्र बिछा दें।
इसके बाद लक्ष्मी गणेश और कुबेर भगवान की मूर्ति स्थापित करें। तत्पश्चात आप कलश की स्थापना करें। कलश में जल भर दें और उसमें आम के पत्ते रखकर ढक्कन से ढक दें। अब आप कलश का पूजन करके पूजा आरंभ करें। इसके बाद अपने हाथ में फूल और चावल लेकर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश जी का ध्यान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश और माँ लक्ष्मी की प्रतिमा पर फूल और अक्षत अर्पण कर दें। फिर यदि आपकी प्रतिमा किसी धातु की है तो आप लक्ष्मी गणेश को स्नान करा सकते हैं। आप उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं। आप मूर्तियों को किसी थाली में रखकर दूध, दही, शहद, घी और शक्कर से स्नान कराएं। इसके बाद गंगा जल से भी स्नान कराएं। फिर शुद्ध जल से स्नान करने के बाद उसे साफ कपड़े से पोंछकर फिर से चौकी में विराजित कर दें। और यदि आपकी मूर्ति मिट्टी की है तो आप सिर्फ जल का छींटा दें। इसके बाद लक्ष्मी जी को तिलक लगाएं, रोली, कुमकुम आदि अर्पित करें, अक्षत अर्पित करें। आप गणेश जी को जनेऊ अर्पित करें, फल आदि चढ़ाएं, फूल माला अर्पित करें। इसके बाद लक्ष्मी गणेश के आगे खील, बतासा आदि अर्पित करें। और यदि आपने कोई आभूषण खरीदे हैं या कोई ज्वेलरी खरीदी है तो आप उसकी भी पूजा करें। फिर पूरा परिवार मिलकर गणेश जी और लक्ष्मी जी की कथा सुनें। धूप दीप जलाकर लक्ष्मी जी की आरती करें। आप चाहें तो इस दिन श्री सूक्त का पाठ कर सकते हैं या गणेश चालीसा या लक्ष्मी चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। फिर महालक्ष्मी पूजन के बाद आप अपने घर की तिजोरी, बही खाते व पुस्तकों आदि की पूजा करें और अंत में घर के हर हिस्से में घी और तेल के दीपक जलाकर अपने घर को रोशन करें और सभी में प्रसाद का वितरण करें। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।